आपका कॉर्पोरेट का एग्जाम किस पैटर्न पे आएगा और हम किस तरीके से चलेंगे। सेमेस्टर चार वाले बच्चों का जो कॉर्पोरेट है ना, एक तो सत्रह तारीख को एग्जाम है और एसओएल वालों का कब है? एक सत्ताईस को एग्जाम है। ठीक है, हमारे पास दो एग्जाम डेट है, सत्रह मई और सत्ताईस मई। आज है हमारा कितनी तारीख? आठ है, नौ है? आठ है। मतलब एसओएल वालों के लिए थोड़ा टाइम ज्यादा है और उसके लिए कम है। हमारे पेपर का पैटर्न आपको पता होना चाहिए, क्योंकि और ये चीजें मैं बता रहा हूं तो आपको परेशान होने के लिए नहीं बता रहा, ये चीजें मैं बता रहा हूं ताकि आपके लिए काम आसान हो जाए। एक हमारा ओल्ड पैटर्न है, एक एग्जाम का ओल्ड पैटर्न है, एग्जाम का एक ओल्ड पैटर्न है, और अभी कोविड के बाद 2020 के बाद एक न्यू पैटर्न है। आपको हर किसी की तैयारी करनी पड़ेगी, ओल्ड के हिसाब से भी और नए के हिसाब से भी तैयारी करनी पड़ेगी। सर यानी हमने अभी जो तैयारी करी है वो किस पैटर्न से किया है? हमने तैयारी दोनों पैटर्न से किया है, लेकिन एक होता है ना पेपर की प्रैक्टिस करना, तो अगर आपकी पेपर की आपको आता कितना भी अच्छा हो और अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो आपका पेपर डेफिनेटली छूट जाएगा। तो अब हमें प्रैक्टिस क्या करना है इन दिनों में, अब मैं एक बार दिखा देता हूं। ये जो पैटर्न था ये 2020 से पहले था सर, ये 2020 से पहले का पैटर्न हुआ करता था और ये 2020 के आफ्टर है। आप रीजन भी सुनिएगा और सिंपल सी चीजों को समझिएगा। आप अपने आप को एज आ टीचर मान के चलो एक पल के लिए। अगर आप टीचर हो तो अगर आपको पेपर दिया जाए कि आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक पेपर बनाना है तो आपकी सोच अलग होगी, और आपके दोस्त को भी दिया जाए तो क्या दोनों एक ही जैसा पेपर बना पाएंगे? नहीं बना पाएंगे। दोनों की सोच क्या रहेगी? अलग अलग रहेगी। तो यहां तक के पेपर जो बनाया करते थे 2020 से पहले, वो प्रोफेसर du के अलग थे और 2020 के बाद के प्रोफेसर जो हैं वो अलग हैं। तो बट ऑब्वियस सी बात है, दोनों प्रोफेसर जो पेपर सेट किया करते हैं वो बदल गए तो पेपर का पैटर्न बदलता है। कभी भी ऐसा नहीं होता पेपर का पैटर्न चेंज हो गया, पेपर में नया आ गया, नहीं होता सर। जो एग्जामिनर चेंज होता है ना तो वो अपने थॉट्स डालता है, जिसकी वजह से पेपर का पूरा चेंज हो जाता है अल्टीमेटली। कभी भी आउट ऑफ सिलेबस नहीं पूछेंगे वो, लेकिन हाँ जब नए टीचर आते हैं ना उसके अंदर, जब नया कोई आता है ना तो वो कुछ नया करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से बच्चों को थोड़ी परेशानी हो जाती है। तो सर पुराने पैटर्न में क्या था और नए पैटर्न में क्या है? पुराने पैटर्न में क्या था कि हमारे क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह नंबर का ईच आया करता था।
यानी एक क्वेश्चन पंद्रह का, फाइनल अकाउंट पंद्रह का, कैश फ्लो पंद्रह का, रेशियो पंद्रह का, सब पंद्रह नंबर का, रेशियो तो है नहीं खैर, और अलग जो चैप्टर है वो पंद्रह नंबर का। इस वाले पैटर्न में इन्होंने क्या करा कि पांच नंबर का ईच का पैटर्न बना दिया, पांच नंबर, तीन नंबर, दो नंबर। तो पहला पैटर्न में बदलाव हुआ कि पेपर मार्क्स जो है वो पंद्रह नंबर का कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा, एक आध आ गया तो आ गया, नहीं तो ये नए पैटर्न में है। और हमारा कौन सा पैटर्न होगा, सपोज that क्या पता पुराने वाले प्रोफेसर फिर वापस आ जाए, भाई मैं ही बनाऊंगा कॉर्पोरेट का पेपर, तो पैटर्न तो यही चल जाएगा आपका। और ऐसा भी हो सकता है कि नए वाले पैटर्न पे जो बना रहे हैं वो बोले नहीं मैं इस साल में बना लेता हूं, अभी मैं ही कंटिन्यू करूंगा, तो नए वाले पैटर्न से आएगा। तो आपको दोनों के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा ना। क्या पता आप नए वाले क्वेश्चन पेपर देखकर प्रैक्टिस कर लिया, पुराने वाले आगे पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आ गए, तब तो आप परेशान हो जाओगे उसमें। अभी का जो पैटर्न है वो पेपर रामजस कॉलेज के प्रिंसिपल हैं पीसी तुलसियान, वो डिजाइन कर रहे हैं पेपर को। और जो पुराना पैटर्न था वो अलग अलग प्रोफेसर डिजाइन किया करते थे। तो मैंने बोला कि पैटर्न है। अब इसके अंदर सबसे बड़ी बात है कि जो पीसी तुलसियान बुक है, उनकी बुक भी है, तो कहीं ना कहीं मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको उनके बुक से मिल जाता है। मैक्सिमम क्वेश्चंस आप पिछले साल का पेपर उठा के देखोगे ना तो लगभग थोड़ा बहुत डिजिट चेंज है, इनफैक्ट डिजिट भी चेंज नहीं है, उनकी बुक से मिल जाता है। और इस वाले पैटर्न का आप देखोगे तो मैक्सिमम क्वेश्चन और other writer like J R Monga या फिर और भी है, ये अलग चीजें हैं। दोनों चीजों को आप समझना, एनालिसिस करना, उसके हिसाब से तैयारी करना। ऐसा नहीं हमने सब कुछ पढ़ लिया, पेपर में कुछ नहीं करके आए, तो फायदा क्या हुआ। अब पेपर का पैटर्न अगर मैं आपको दिखाऊं दिखाऊं तो देख भी सकते हो, जैसे लास्ट क्लास के अंदर भी मैंने दिखाया था आपको पैटर्न, एक बार देख लीजिए पैटर्न को, क्योंकि मैं ये चाहता हूं कि आपको हर तरीके से तैयार, जो बच्चे देखो नहीं पढ़ने वाले हैं ना उनके लिए तो सारे पैटर्न एक ही जैसे हैं। जो बोल रहे हैं ना कि नहीं समझ में आ रहा, नहीं कर रहे हैं, तो उनके लिए तो नया क्या पुराना क्या, कहते हैं ना काला अक्षर भैंस बराबर, वही चीज सोच रहे हैं वो। तो जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको पता होगा भाई साहब कि हाँ सही में वाक्य में बदलाव हुआ है, तो इस बदलाव को कैसे हम करें। चलिए सबसे लास्ट में आ गए डायरेक्टली, और सबसे लास्ट में आने के बाद मेरे पास एक लास्ट लेटेस्ट पेपर जो है, मैं सिर्फ क्वेश्चंस क्वेश्चन दिखाऊंगा, हालांकि लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था। और जब छोटे मार्क्स के क्वेश्चन बन जाते हैं ना तो पता है क्या होता है, देख लो जो मैं कर रहा हूं वही होता है, पेपर बड़ा बन जाता है।
मान लो पंद्रह नंबर का एक फाइनल अकाउंट आया तो छोटा रह जाता है पेपर, लेकिन उसी में से पांच पांच नंबर के तीन बना दिए, पी एंड एल अलग बनाओ, बैलेंस शीट अलग बनाओ, कुछ उसमें से एमसीक्यू ट्रू फॉल्स टाइप के डाल दिए, तो पेपर लेंदी हो जाता है और पूछने का दायरा बढ़ जाता है। अगर आपको एक चैप्टर दे दिया जाए, पंद्रह नंबर का एक सवाल बनाना है, लाइक सपोज करो शेयर कैपिटल हर बच्चे ने किया है, तो भाई पंद्रह नंबर में क्या ही प्रोराटा बना देंगे और पूरा मिक्स करके ही क्वेश्चन बनेगा। और पांच पांच नंबर का दे दे तो एक बोलेगा एक काम करते हैं, एक छोटा सा प्रोराटा का क्वेश्चन दे देते हैं, एक छोटा सा बैलेंस शीट का क्वेश्चन दे देते हैं, एक छोटा सा कैश फ्लो और उसमें एक छोटा सा थ्योरी भी डाल देते हैं। तो देखा जाए तो पूरा पेपर ही कवर हो गया। अब इसके अंदर देखो जैसे पैटर्न क्या था, दो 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 का, तीन प्लस तीन छह का, दो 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 नंबर का। अब दो दो नंबर का मतलब दो, चार सवाल नहीं है यहाँ पे, एक ही सवाल है, हर स्टेप कैलकुलेशन बेसिस पे करा हुआ है और जितने स्टेप ठीक होंगे बच्चों के उतने मार्क्स मिल जाएंगे। ये था पहला सवाल। दूसरा सवाल देख लीजिए आप, यहाँ पे भी चार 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 मार्किंग स्कीम के अकॉर्डिंग, हालांकि एक क्वेश्चन बीस का आया था ये, तो उसके अकॉर्डिंग है, ठीक है। अब आ जाते हैं सर आगे देख लेते हैं। अब यहाँ पे भी देख लीजिए सवाल जो है वो काफी टुकड़ों में, दूसरा क्वेश्चन आया और इसको चार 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 आठ पंद्रह नंबर में, और इसका ए पार्ट और बी पार्ट कुछ ना कुछ अटैच कर रहे हैं वो, ठीक है ना, ये कुछ ना कुछ पार्ट अटैच कर रहे हैं यहाँ पे। अब मैं पहले का पैटर्न दिखाऊं, इससे आपका आपको बहुत लगेगा सिंपल लगेगा वो मेरे हिसाब से बच्चों को, लेकिन मुझे सिंपल लग रहा है, आपको तो कोई मतलब ही नहीं, आप तो पहली बार पढ़ रहे हो तो सब एक ही जैसा लगेगा, भाई नया पेपर आया है तो नया ही है। ये कौन सा पेपर है सर? अरे ये तो चैप्टर आ गया, एक मिनट, चलिए ये रहा पेपर, ये भी चैप्टर है क्या है, लग तो चैप्टर रहा है, यस चैप्टर ये। थोड़ा और नीचे आ जाओ भाई, ये 2018 का डिस्कस कर लेते हैं। 2018 में देखिए क्या आया, एक क्वेश्चन आया और पूरा उसके साथ आंसर आया और एक ही क्वेश्चन है और ये 15-20 का जो भी आएगा। पहला क्वेश्चन हो गया, बी पार्ट में थोड़ा सा दे दिया, ऑब्जेक्टिव बता दीजिए बाय बैक का, ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चंस पे आएंगे आप, इसके और में क्या करा इन्होंने, छोटे छोटे थ्योरी दे दिए। बच्चा पहला ही क्वेश्चन कर लेता था बड़े वाला और थ्योरी को इतना नहीं देखता था, और ये भी बड़ा ही क्वेश्चन आता था। चलिए सर दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या आया दूसरे क्वेश्चन में देखिए, आप खुद एनालिसिस कर सकते हैं उस पेपर को। दूसरा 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 क्वेश्चन आए तो बताइएगा। ये रहा, थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं, दूसरा ऊपर निकल गया। थर्ड क्वेश्चन भी एक पूरा क्वेश्चन आया और इसके नीचे थोड़े टफ टफ एडजस्टमेंट दिए। A part prepare realisation account, equity share और पास जर्नल एंट्री, बस। यानी एक ही क्वेश्चन है जिसके अंदर पूरा का पूरा पार्ट आ गया, पंद्रह नंबर आ गया। इसके बाद देखते हैं और चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा चौथा question, cash flow statement. Syllabus का पार्ट नहीं कर दिया उसको। कहता है पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवें क्वेश्चन में क्या है, ये पूरा का पूरा पार्ट आया एक, जिसके अंदर आपको फिक्स एसेट्स वगैरह दिया गया और what is the cash flow statement B part, और पहला पार्ट हमारा है investment, calculate the cash flow from operating activity, और इसके और में भी यही रहा। तो ओवरऑल मैं जो बताना चाह रहा हूं आप एनालिसिस कर सकते हो, क्योंकि यहां पे मैं स्क्रॉल करता रहूंगा, इरिटेशन वाली बात होगी वो। तो भैया पेपर दो पैटर्न पे आएगा। अब कितने चैप्टर है नहीं है वो चीजें हैं। इस पैटर्न पे हम पूरा पेपर कर चुके हैं, ऑलमोस्ट डन। इस पैटर्न पे वैसे कंसेप्चुअल हम तो सारे चैप्टर्स कर चुके हैं, लेकिन इस पैटर्न पे अगर क्वेश्चंस आता है तो आपको घबराने की जरूरत ही नहीं है, आप कर चुके हो, क्योंकि पूरे पूरे लंबे लंबे बड़े बड़े क्वेश्चंस हमने किए हैं। लेकिन छोटे छोटे वाले जो इससे भी बल्कि आसान होते हैं वो वाले पैटर्न वाले नहीं करे अभी हमने। तो अगर वो वाले पैटर्न नहीं किए हैं तो अब मैं क्या करने वाला हूं, इस पैटर्न को नए पैटर्न पे मैं करवाने वाला हूं, नए पैटर्न का। तो जो मैं बोल रहा हूं ना, रिवीजन लेके आऊंगा या एक एक क्वेश्चंस कराऊंगा या एक क्वेश्चन में बहुत सारी चीजें मैं कराने वाला हूं, जो भी पांच सात दिन है आपके पास, तो वो मैं करवाने वाला हूं इस वाले पैटर्न पे। इस वाले पैटर्न के आप क्वेश्चंस करिए, दो हज़ार बीस से पहले करिए, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं रुकेगा, आप देखेंगे जिन्होंने पूरे चैप्टर्स कर लिए हैं। और इस वाले पैटर्न पे मैं करवाने वाला हूं। तो सर जब आप इस वाले पैटर्न पे आप करवाएंगे, इस पैटर्न पे जब आप लेके चलेंगे तो कैसे होगा? तो पहली बात, इस पैटर्न पे जो भी होगा सिर्फ और सिर्फ ये एप्लीकेशन वाले बच्चों के लिए ही रहेगा। कुछ बच्चे कई बार पूछ लेते हैं यूट्यूब पे कि सर यूट्यूब पे कब आएगा, नहीं आएगा। नए पैटर्न का यूट्यूब पे नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा सर? उसके पीछे रीजन है, क्योंकि जो ऑथर हैं, जो पब्लिशर हैं, जिस टाइप के वो क्वेश्चन बनाते हैं, अगर मैं उस टाइप का कराऊं तो उनका सीधा क्लियर कट कहना है कि हमारे क्वेश्चंस को अगर यूट्यूब के ऊपर रिफ्लेक्ट किया गया तो सीधी बात है कि हम यूट्यूब पे आपके चैनल के ऊपर क्लेम करेंगे। और काफी सारे आप देखोगे ना तो जो पब्लिशर है इन्होंने ऑलरेडी बहुत बड़े-बड़े नाम के यूट्यूब चैनल पे पहले ही कॉपीराइट क्लेम डाल के उनको बंद भी करवा रखा है। आप जाके देखोगे जो पब्लिशर है, आप सर्च मार लेना नेट पे जिस पब्लिशर की मैंने बात की है, और उस पब्लिशर का आप एक बार यूट्यूब पे देख लेना कि कितने चैनल बंद करवा दिए, टेलीग्राम चैनल। उन्होंने कहा कि हम किताब बेच रहे हैं, आप यहाँ पे दिखा दोगे, बच्चे ने कर लिया, हमारी किताब तो बिकेगी नहीं।
उनका ये कहना है। इसलिए वो यूट्यूब पे नहीं आएगा, वो सिर्फ किस पे रहने वाला है, एप्लीकेशन पे। लेकिन कुछ ना कुछ वहां पे प्रोविजन हम करेंगे कि यूट्यूब पे नहीं जाता फिर भी कैसे हेल्प होगा वो हम बता देंगे आपको, ठीक है। तो पहले तो आपका न्यू पैटर्न और ओल्ड पैटर्न की मैं बात मैंने समझाई, तो आपको दिमाग में लेके चलना है भाई, मैं तो बताऊंगा कि एक्चुअल मार्केट में चल क्या रहा है। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो आज कोर्स बाय कर रहे हैं और सात दिन बाद पेपर है, बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं दस दिन बाद पेपर है, आज सोच रहे हैं कुछ कर लें, कुछ बताओ करने के लिए। तो वो चीजें मैं हर बार मैंने वीडियो में स्टार भी लगा दिया है, वन शॉट वीडियो का भी बोल दिया है। पहले आपको ये समझ लीजिए दो पैटर्न के पेपर की तैयारी करके चलना पड़ेगा। जो बच्चे जेन्युइनली अगर वो मान लो पढ़ रहे हैं तो वो इस तरीके से तैयार हो जाओ। लेकिन हाँ, फाइनल अकाउंट और कैश फ्लो नए पैटर्न और पुराने पैटर्न में सेम रहा था, बाकी का सिनेरियो बदला था, ये भी मैंने आपको बता दिया। फाइनल अकाउंट और कैश फ्लो यानी जो आपके 20 नंबर के चैप्टर बनते हैं, 20 से 30 नंबर के बीच में जो बनते हैं, वो तो एज it is same था, उसमें कोई बदलाव नहीं किया उन्होंने। जो मेजर चेंजेस किए हैं वो करें कि इसमें पहले क्वेश्चंस के अंदर, और आपका एक एमलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन के थोड़ी एंट्री को हार्ड किया गया, टफ किया गया, और एक किया गया हमारा कौन सा होल्डिंग वाला, जो कि आपके पुराने वाले सिलेबस का होल्डिंग के अंदर थोड़ा पैटर्न चेंज किया गया। पासिंग मार्क्स के लिए बता दो, पासिंग मार्क्स के लिए 40 नंबर लाने हैं और कैसे तैयारी आपको करनी है वो आप जानोगे। मैं तो बोलूंगा चार चैप्टर अच्छे से कर लो, पास हो जाओगे। आप कैश फ्लो कर लो, आप आ, मतलब कि फाइनल अकाउंट कर लो, और एक आप एमलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन कर लो, तीन चैप्टर कर लो, पास हो जाओगे। लेकिन तीन चैप्टर का मतलब मास्टर होना चाहिए उस तीन चैप्टर के अंदर, कि कैसा भी क्वेश्चन आएगा इस तीस चैप्टर, तीन चार चैप्टर से हम करने के लिए तैयार है, कैसा भी क्वेश्चन आएगा हम कर सकते हैं, पास हो जाओगे। अब पता चला आपने ये चैप्टर भी टच टच करके बोला कि आ गया है और एग्जाम में कर ही नहीं पाओ तो कैसे हो गए पास। आपके चैप्टर ज्यादा नहीं है। देखो एमेलगमेशन मैं कहता हूं कौन कौन से चैप्टर करके पास हो जाओगे, पास होने की बात कर रहे हो ना, होल्डिंग कर लो पक्का एक क्वेश्चन, कैश फ्लो कर लो पक्का एक क्वेश्चन, फाइनल अकाउंट कर लो पक्का एक क्वेश्चन, अमेलगमेशन रिकंस्ट्रक्शन कर लो पक्का एक क्वेश्चन। जो पहले का बहुत सारा बंच वाला चैप्टर उसको अगर आपने पहली यूनिट को छोड़ भी दिया, बाकी के ये चैप्टर्स कर लो, कितने चैप्टर बताए, पांच, लेकिन ये चैप्टर आपके बिल्कुल अच्छे से होना चाहिए तब जाके आप स्कोर कर पाओगे। और पास होने की बात कर रहे हो, मैं कह रहा हूं आपके 80 परसेंट आ जाएंगे, ये चार चैप्टर कर लो, 80 से 75 परसेंट आ जाएंगे उसमें। तो मैं क्या कह रहा था कि YouTube के ऊपर ये वीडियो नहीं आएगी, और YouTube पे नहीं आएगी मतलब अब बच्चे YouTube वाले भी हमारे स्टूडेंट हैं, उनको कैसे पैटर्न का पता चले। मैं एक नया कोर्स लॉन्च कर दूंगा, जिस नया कोर्स क्या लॉन्च करना, पीछे साल का पेपर होगा और वो होगा नया कोर्स, क्योंकि मैंने आपको बता दिया रीजन क्या है, आप इंटरनेट पर सर्च करिए, उस चीज़ों को भी देख सकते हैं। तो वो कोर्स के अंदर जो नए पैटर्न का है ना, उसको मैं डाल दूंगा, उसकी मैं प्राइस सिर्फ कुछ भी नहीं, सिर्फ सर्वर कॉस्ट डाल के उनतीस रुपए, जिनको लगता है कि सर ये पैटर्न देख लेना चाहिए वहां जाके ले लीजिएगा।
और मैं कहूँगा आप बच्चे अगर ग्रुप में कर सकते हैं तो ग्रुप में कर लीजिएगा, ताकि आपके पैसे, मेरा इसमें देखो मैं सिंपली, मुझे बोलते हुए भी ठीक नहीं लग रहा कि भाई उनतीस रुपये का कोर्स ले लो। मैं तो कहता हूँ दस बारह बच्चे मिल जाओ और मिल के देख लो, ग्रुप बना लो और एक पेमेंट करके एक कर लो। मुझे इस पैसे से मतलब नहीं है सर आपके, मैं सिर्फ थोड़ा सा चैनल के लिए जो आपसे जुड़ा हुआ है उसके ऊपर कोई दिक्कत आएगी तो आप और, और ज़्यादा परेशान हो जाओगे, सिर्फ मैं इसलिए कह रहा हूँ। ठीक है, समझ पा रहे होगे, शायद आप समझ पा रहे होगे इस बात को। तो मैंने आपको ऑप्शन भी दिया कि भाई दो से चार बच्चे जुड़ जाओ, जुड़ने के साथ आप कर सकते हो, उसके हिसाब से आपका हो जाएगा। तो ये जो कोर्स लॉन्च होगा, मैं अभी लॉन्च कर दूंगा ये कोर्स जाके, और जिन बच्चों को खरीदना है साहब खरीद सकता है, जिन बच्चों को लगता है कि हम दोस्तों से पूछ लेंगे और उसके हिसाब से कैरी कर लेंगे वो कर सकते हैं। क्योंकि मान लिया जाए कुछ बच्चे कहते हैं सर टेलीग्राम पे कर लो, हर जगह पे स्ट्राइक लग सकती है। हमारे एप्लीकेशन पे थोड़ी सी ये है कि भाई हमने अपने बच्चों को पढ़ाया है तो उससे दिक्कत नहीं होगी। और मैं जो क्वेश्चंस कराऊंगा उसी पैटर्न पे होगा, उस बात का आप ध्यान रखिएगा। और ये जो वीडियो डाल रहा हूँ मैं, शायद इसके अंदर भी कॉपीराइट लग जाए जो मैं लगता है मुझे, तो ये वीडियो ज़्यादा नहीं, एक से दो दिन के लिए, एक दिन आज रखूँगा और शाम को इस वीडियो को भी मैं रिमूव कर दूंगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। जिन बच्चों को वीडियो डाउनलोड करना है डाउनलोड कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें क्या कॉपीराइट लगना, यूट्यूब पे होगा तब कॉपीराइट लगेगा, उससे पहले मैं रिमूव कर दूंगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।